we put a square we put b square value in equation equation number third तो यहां से देखेगा गए b यहां पे है 1 by 10 और यहां से कितना था अपने यह था 36 upon me a square equal to यहां पे कितना है 1 अब देखेगा कि 36 a square और यहां पे कियागा 9 by 10 अब इसको उपर multiply करा दीजेगा आप कितना है तो यहां से तो देखेगा 4 आगया यहां पे देखेगा इससे जैसे आप cut करोगे 9 से यह times गया 4 times इसको cross multiply करा दोगे तो a square कितना है 40 यह अपने पास क्या है answer answer क्या है a और b की value आई है ठीक है यहां तक अब देखेगा अब अपना क्या था असली क्यूशन इस्टार्ट होता है अब देखेगा कि क्या करेंगे we put a square and b square value in in equation किसमे in equation first तो यहां से क्या आएगा x square plus का देखेगा ए कितना है यहां पर पहले तो b आएगा तो यहां से 10 plus यहां पर y नीचे a square, a square की value कितनी ही 40 और equal to 1 अब आप इसको lcm लेके भी solve कर सकते हो तो यहां पर आपके सामने आएगा 14 lcm तो यह कितनी times गया 4 x square plus y square equal to 40 यह अपने पास क्या आएगे answer आएगे